हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल genius himansh में। आज हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आए हैं जो आपके सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता किस युग की है? तो ये है कांस्य युग की। नेक्स्ट है, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष हुई थी? तो ये हुई थी 1921 ईस्वी में। नेक्स्ट, हड़प्पा निवासी किस प्रमुख धातु से अपरिचित थे? तो वो था लोहे से। सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार कहाँ पाया गया था? तो ये पाया गया था मोहनजोदड़ो में। हड़ सॉरी भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर कौन सा था? तो वो था हड़प्पा। हड़प्पा सभ्यता में हल से जोते गए खेत के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? तो ये मिले हैं कालीबंगा से। कालीबंगा स्थल राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो वो है हनुमानगढ़ में। हड़प्पा सभ्यता की सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल कौन सा है? तो वो है 2500 से ईस्वी पूर्व से 1700 ईसा पूर्व तक का। भारत की आर्थिक राजधानी क्या है? तो वो है मुंबई शहर। नेक्स्ट, जैन धर्म के प्राचीन आगम ग्रंथों की भाषा क्या थी? तो वो थी प्राकृत। नेक्स्ट, किस चीनी शासक ने 1341 ईस्वी में मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में अपना राजदूत भेजा था? तो वो था तोगन तिमुर। नेक्स्ट, मयूर सिंहासन किसने बनवाया था? तो वो थे शाहजहां ने। नेक्स्ट, शाहजहां की बेगम का क्या नाम था? तो वो था मुमताज। मयूर सिंहासन को बनाने वाले कलाकार का क्या नाम था? तो वो थे बादल खां। दिल्ली के सुल्तान में ऐसा कौन सा कौन था जिसने योग्यता के आधार पर पद देना प्रारंभ किया था? तो वो थे मोहम्मद बिन तुगलक। नेक्स्ट, मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी कहाँ स्थानांतरित की थी? तो वो की थी दौलताबाद में। मोहम्मद तुगलक के दरबार में किसने सत्रह साल गुजारे थे? तो वो थे बर्नी ने। नेक्स्ट है, कृषि के विकास के लिए मोहम्मद बिन तुगलक ने किस विभाग की स्थापना की थी? तो वो है दीवानी कोही की। नेक्स्ट है, मोहम्मद बिन तुगलक ने किससे चीन के शासक तोगन तिमुर के दरबार में अपना राजदूत बनाकर भेजा था? तो वो था इबन बतूता को। मोहम्मद बिन तुगलक को मानसिक रूप से विक्षिप्त किसने माना था? तो वो थे ब्रिटिश इतिहासकार एल्फिंस्टन ने। महावीर ने जैन धर्म के सिद्धांतों में कौन सा सिद्धांत जोड़ा था? ब्रह्मचर्य का। महावीर के निर्माण के बाद जैन संघ का अगला अध्यक्ष कौन थे? तो वो थे सुधर्मन। वैदिक काल में यव किसे कहा जाता था? जौ को। दिलवाड़ा के प्रसिद्ध जैन मंदिरों को बनवाया था सोलंकियों ने। बौद्ध धर्म के प्रवर्तक गौतम बुद्ध का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में लुम्बिनी में हुआ था।
नेक्स्ट, शाक्य राजवंश के किस राजकुमार ने एक महान धर्म की स्थापना की थी? तो वो थे सिद्धार्थ। आर्यों का प्रारंभिक जीवन निर्भर करता था पशु चरण पे। चित्रित धूसर मृदभांड का संबंध किस काल से है? तो वो है वैदिक सभ्यता से। कनिष्क बौद्ध धर्म की किस शाखा का अनुयायी था जिसका प्रसार उसने मध्य एशिया और सुदूर पूर्व में किया था? तो वो थे महायान का। कला की मथुरा शैली में मूर्तियों का निर्माण हुआ था रेड सैंड स्टोन से। राज्यवर्धन की मृत्यु के पश्चात हर्षवर्धन सिंहासन पर आसीन हुआ था 606 ईस्वी में। हर्ष महाराष्ट्र किस शासक को पराजित नहीं कर सका था? सॉरी, हर्ष महाराज किस शासक को पराजित नहीं कर सका था? तो वो थे पुलकेशिन द्वितीय को। बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? सारनाथ में। ऋग्वैदिक काल में आर्य लोगों का मुख्य व्यवसाय था खेती करना। किस वेद में प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है? तो वो है ऋग्वेद के बारे में। ऋषभ देव का उल्लेख किसमें मिलता है? ऋग्वेद में। विष्णु का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है ऋग्वेद में। ऋग्वेद में वर्णित सभ्यता है सैनिन कुलीन तंत्र। नेक्स्ट, किसके शासन में 1398 ईस्वी में तैमूर ने दिल्ली भारतीय इतिहास के पद पर आक्रमण किया था? तो वो थे नसरुद्दीन महमूद तुगलक। निजामुद्दीन औलिया किस तुगलक से समकालीन थे? तो वो थे गयासुद्दीन तुगलक के। सारनाथ स्तंभ का निर्माण किसने कराया था? अशोक ने। अशोक के सारनाथ स्तंभ के निचले भाग पर कौन कौन से जानवर निरूपित हैं? तो हाथी, घोड़ा, सांड और सिंह। किसने सहिष्णुता, उदारता और करुणा के त्रिविध आधार पर राजवंश की स्थापना की थी? तो वो थे अशोक। अशोक ने कहा चौल, पांड्य, केरल पुत्र सत्यपुत्रियों का अपनी पड़ोसी शक्तियों के रूप में उल्लेख किया था, तो वो है शिलालेख द्वितीय में। अशोक के अभिलेख में उसके लिए किस एकमात्र पुत्र की चर्चा की गई है? तो वो है तीवर की। दिल्ली सल्तनत में सबसे लंबी अवधि तक किस वंश का शासन था? तो वो था तुगलक वंश का। हिंदुस्तान की राजधानी दिल्ली से दौलताबाद किस शासक ने स्थानांतरित की थी? तो वो थे मोहम्मद बिन तुगलक ने। अशोक ने अपने किस शिलालेख में स्वयं का उल्लेख किया है? तो वो है मास्की का शिलालेख। अशोक के ब्राह्मी अभिलेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा था? जेम्स प्रिंसेप ने। श्रीनगर की स्थापना किस शासक ने की थी? तो वो की थी अशोक ने। नेक्स्ट, मध्यकालीन भारत का प्रथम शासक कौन था जिसने सती प्रथा पर निषेध लगाया था? तो वो था मोहम्मद बिन तुगलक। किस सुल्तान ने सर्वप्रथम उत्तर भारत में सिंचाई हेतु नहरों का जाल सा फैला दिया था? तो वो था फिरोज तुगलक।
मराठा शक्ति का उदय कब हुआ था? सत्रहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में। किसके नेतृत्व में सत्रहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में मराठा शक्ति का जन्म हुआ था? तो वो था शिवाजी। बाबर का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो 24 फरवरी चौदह सौ तिरासी ईस्वी में फरगना सॉरी, फरगना में हुआ था। बाबर भारत का पहला आक्रमण किसके विरुद्ध किया था? तो वो था यूसुफ जाइयो के विरुद्ध। बाबर का पहला महत्वपूर्ण आक्रमण कब माना जाता है? 1526 ईस्वी का। पानीपत की पहली लड़ाई किसके बीच हुई थी? इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच। पानीपत की पहली लड़ाई कब लड़ी गई थी? 1526 ईस्वी में। खानवा का युद्ध कब और किसके बीच हुआ था? तो 1527 ईस्वी में राणा सांगा और बाबर के बीच हुआ था। बाबर और मेदिनी राय के बीच हुआ युद्ध किस नाम से जाना जाता है? तो वो जाना जाता है चंदेरी के युद्ध, जो 1528 ईस्वी में हुआ था। घाघरा के युद्ध में बाबर ने किसे पराजित किया था? तो वो किया था महमूद लोदी, जो इब्राहिम लोदी का भाई था। बाबर की आत्मकथा को किस नाम से जाना जाता है? तुजुक बाबरी या बाबरनामा के नाम से। किस युद्ध में बाबर ने तोपखाने का इस्तेमाल किया था? तो वो था पानीपत का प्रथम युद्ध। पानीपत के द्वितीय युद्ध को युद्ध कब और किसके बीच लड़ा गया? तो पंद्रह ईस्वी में अकबर और हेमू विक्रमादित्य के बीच लड़ा गया था। पानीपत का द्वितीय युद्ध में किसकी जीत हुई थी? अकबर की। किसके संरक्षण में अकबर ने 1560 ईस्वी तक शासन किया था? तो वो था बैरम खां। सिंहासन पर बैठते ही अकबर ने कौन सा युद्ध लड़ा और जीता? पानीपत की दूसरी लड़ाई। भारत के प्रथम विधि निर्माता कौन थे? तो वो थे मनु। वैशेषिक दर्शक के प्रतिपादक कौन थे? उलूक कणाद। न्याय दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? महर्षि गौतम। सांख्य दर्शन के प्रतिपादक थे कपिल मुनि। पूर्व मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? तो वो थे जैमिनी। कांचीपुरम के कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण किसने कराया था? नरसिंह वर्मन द्वितीय ने। कांचीवरम के मुक्तेश्वर मंदिर तथा बैकुंठ पेरुमाल मंदिर का निर्माण किसने कराया? तो वो थे नंदी वर्मन द्वितीय ने। राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक कौन थे? दंती दुर्ग। कृष्ण प्रथम गोविंद तृतीय, अमोघ वर्ष, कृष्ण द्वितीय, इंद्र तृतीय और कृष्ण तृतीय किस वंश के राजा थे? तो वो थे राष्ट्रकूट वंश के। राष्ट्रकूट वंश की राजधानी कहाँ हुआ करती थी? तो वो थी मनकीर या मान्य खेत। राष्ट्रकूट वंश के प्रथम शासक कौन थे? ध्रुव। किस राष्ट्रकूट शासक ने प्रतिहार वंश के शासक नागभट द्वितीय को पराजित किया था? तो वो थे गोविंद तृतीय। हर्यक वंश की स्थापना किसने की थी? बिंबिसार ने। राष्ट्रकूट वंश के अंतिम शासक कौन थे? कृष्ण तृतीय।
महाराष्ट्र में स्थित एलोवेरा और एलिफेंटा गुफाओं का निर्माण किस शासकों के शासनकाल में हुआ था? तो वो था राष्ट्रकूट के। कल्याणी के चालुक्य वंश की स्थापना किसने की थी? तैलप द्वितीय ने। वातापी के चालुक्य वंश की स्थापना किसने की थी? राजा जयसिंह ने। पुलकेशिन प्रथम, पुलकेशिन द्वितीय, विजयादित्य तथा कीर्तिवर्मन किस वंश के राजा थे? तो वो थे चालुक्य वंश के। बैंगी के चालुक्य वंश के संस्थापक कौन थे? तो वो थे विष्णुवर्धन। चौल वंश के संस्थापक कौन थे? विजयालय। चौल वंश की राजधानी कहाँ हुआ करती थी? तंजावुर में। परांतक प्रथम, राजराज प्रथम, राजेंद्र प्रथम, कुलोत्तुंग किस वंश के राजा थे? तो वो थे चौल वंश के। तंजोर का राजेश्वर शिव मंदिर का निर्माण किसने कराया था? राजराज प्रथम ने कराया था। चौल काल में किसी विद्यालय के रखरखाव की भूमि को क्या कहा जाता था? तो वो कहा जाता था शाला भोग। चौल वंश का अंतिम राजा कौन था? राजेंद्र तृतीय। चौल काल में सोने के सिक्कों को क्या कहा जाता था? कलंजू। नटराज प्रतिमा किस काल की एक उत्कृष्ट कला है? तो वो है चौल काल की। चौल काल में विष्णु के उपासक क्या कहलाते थे? अलवार। चौल काल में शिव के उपासक को कहा जाता था नयनार। पाल वंश के संस्थापक थे गोपाल। पाल वंश की राजधानी कहाँ हुआ करती थी? मुंगेर में। नेक्स्ट है धर्मपाल, देवपाल, नारायण पाल, महिपाल और नयपाल किस वंश के राजा थे? तो ये थे पाल वंश के। नेक्स्ट है विक्रम, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो वो की थी धर्मपाल ने। नेक्स्ट है औदनपुरी बिहार के प्रसिद्ध बौद्ध मठ का निर्माण किसने करवाया था? देवपाल ने। पाल शासक किस धर्म के अनुयायी थे? तो वो थे बौद्ध धर्म के। नालंदा में एक बौद्ध विहार बनवाने के लिए किस राजा ने पाँच गाँव दान में दिए थे? तो वो थे देवपाल। पृथ्वीराज रासो की रचना किसने की थी? तो वो की थी चंद्रवरदाई ने। नेक्स्ट है मध्यकालीन इतिहास के बारे में कुछ क्वेश्चंस हैं। तो इसका देखिए फर्स्ट है किसके नेतृत्व में अरबों ने भारत पर पहला आक्रमण किया था? तो वो थे मोहम्मद बिन कासिम ने। किसके नेतृत्व में अरबों ने भारत पर पहला आक्रमण किया? मोहम्मद बिन। अरबों ने सिंह को किस वर्ष जीता था? 712 ईस्वी में। अरबों के आक्रमण के समय सिंह का राजा कौन था? दाहिर। 1932 ईस्वी में किसने गजनी नामक साम्राज्य की स्थापना की थी? तो वो थे अल्पतगिन ने। प्रथम तुर्क आक्रमण के समय पंजाब का शासक कौन था? तो वो थे जयपाल। नेक्स्ट है सुबुक्तगीन कौन था? तो वो था अल्पतगीन का दामाद। महमूद गजनवी किसका पुत्र था? सुबुक्तगीन का।